दोस्तों, अगर आप B.Ed कर रहे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि आपको Action Research File बनानी होती है। अगर आपको इसके बारे में नहीं मालूम है तो आज मैं आपको सारा डिटेल बताऊंगा कि Action Research File क्यों बनाई जाती है B.Ed में और इसकी ज़रूरत क्या होती है। आप B.Ed किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हैं, वहाँ पर Action Research File बनाने के लिए बोला जाता है। और Action Research File किस लिए बनाई जाती है और क्यों बनाई जाती है, आज के इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। इसी प्रकार से बहुत सारे फाइल मैंने अपने प्लेलिस्ट में आपको प्रोवाइड किया है, B.Ed में क्या-क्या और भी फाइल बनाई जाती है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सीधे और जल्दी मिल सके और आपकी जो प्रिपरेशन है और भी अच्छी डायरेक्शन में मूव ऑन हो दोस्तों। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि Action Research File B.Ed में क्यों बनाई जाती है और कैसे बनाई जाती है। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे B.Ed 2nd Year में कहीं-कहीं Action Research File बनवाई जाती है और कहीं-कहीं पर आपका फर्स्ट ईयर में भी Action Research File बनवाई जाती है दोस्तों। तो यहाँ पर हम प्रॉब्लम क्या होती है कि एक्शन रिसर्च है क्या, सबसे बड़ी बात कि एक्शन रिसर्च क्यों बनवाई जाती है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको हिंदी मीडियम वाले के लिए आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ ये वीडियो। हिंदी मीडियम में जिनका भी Action Research File लिखना होगा, इस वीडियो को देखकर आप इसकी हेल्प से आप लिख सकते हैं। आप कहीं पर भी आप इंटर्नशिप के लिए आप गए हैं तो उस इंटर्नशिप कराते समय उस दरमियान बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम को आप ऑब्जर्व करते होंगे, देखते होंगे। उस ऑब्जर्वेशन में जैसे कि कुछ बच्चे की प्रॉब्लम्स होती है, अगर आप भाषा पढ़ा रहे हैं तो भाषा में प्रॉब्लम होती है कि उनके उच्चारण, उनकी ध्वनियों में उच्चारण सही से नहीं कर पाते हैं। तो ये सारे चीज़ें ऑब्जर्व, उनकी राइटिंग में भी देखते हैं आप, प्रॉब्लम देखेंगे, उसमें बच्चों में क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम है, उन सारे प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आपने क्या-क्या उपाय किया, उन सारे प्रॉब्लम को आप अपने Action Research File में लिखते हैं और उसको कमियों को दूर करने के लिए भी आप उपाय बताते हैं। ये सारी चीज़ें आप एक्शन रिसर्च में दिखा सकते हैं, है ना। तो B.Ed में ये एक्शन रिसर्च यही होता है कि आप बच्चों के अंदर की कमियां को ऑब्जर्व करें और उसको अपने फाइल में बनाएं और उसकी कमियां को कैसे आप निदान दिला सकते हैं, आप अपने उपाय को लिखें। तो दोस्तों, मैं आपके सामने ये जो वीडियो में बता रहा हूँ, एक कक्षा छः के छात्र में जब पढ़ाने एक टीचर जाते हैं तो उन बच्चों में देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है, ध्वनियों में प्रॉब्लम है।
उच्चारण में प्रॉब्लम है, है ना, जैसे कि उल्टा लिख देना, है ना, सही से नहीं लिख पाना, इन सारे चीज़ों में प्रॉब्लम है। उच्चारण संबंधी लिखित अशुद्धियाँ को सुधार हेतु Action Research ये बनाया जा रहा है। तो देखते हैं आगे और क्या क्या। दोस्तों आगे का जो फ्रंट पेज रहेगा आपका फाइल का, इस तरीके से आपका फाइल का रहेगा जो मैंने आपको दिखाया। यहाँ पर सर्टिफिकेट आपका नाम रहेगा, आप किस कॉलेज से किस यूनिवर्सिटी से आप कर रहे हैं, कॉलेज से का उसका नाम रहेगा, किस सेशन में कर रहे हैं, और यहाँ पर आपका जो रहेगा टीचर्स सिग्नेचर्स रहेंगे, है ना, ये सारे चीज़ें आपके रहेंगे। तो देखते हैं दोस्तों आगे और भी बने रहे मेरे साथ। पता है आपको एक्टिविटी से रिलेटेड सारा project work मैंने अपने प्लेलिस्ट में B.Ed में क्या-क्या करवाई जाती है सारा कुछ अवेलेबल करा रखा है, आप देख सकते हैं जाकर। ठीक दोस्तों, फ्रंट पेज लिखने के बाद आपको दूसरा जो पेज में आप उद्देश्य लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव, Action Research बनाने का क्या आपका उद्देश्य है वो आप मेंशन करेंगे, है ना। जहां पर भी आप इंटर्नशिप के लिए आप गए हैं, है ना, तो वहां की प्रॉब्लम को ऑब्जर्व किया बच्चों के अंदर में, उन सारी चीज़ों की उद्देश्य क्या है आपके Action Research बनाने का, इन सारी चीज़ों को अपने फाइल में मेंशन करेंगे दोस्तों। यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना, कि ये जो चीज़ भी यहाँ लिखा हुआ है आपके सामने सारा कुछ मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, है ना। फिर उसके बाद विशेषता आप लिखेंगे कि क्या-क्या विशेषता है Action Research की, आप इसे देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो आप इसे स्क्रीनशॉट करके आप ले लीजिए ताकि आपको अपनी फाइल बनाने में हेल्प हो सके। दोस्तों थर्ड पेज आप मेंशन करेंगे शीर्षक, है ना, कक्षा छः के छात्रों में हिंदी भाषा की जो बर्तनियों में, है ना, जो आ, की भाषाओं मात्राओं में जो उच्चारण संबंधी जो लिखित अशुद्धियाँ के सुधार हेतु अध्ययन आपने जो टॉपिक चुना है उसी को शीर्षक के रूप में आप लिख सकते हैं। समस्या का स्थान आप लिख सकते हैं, अपना जो स्कूल में आपने आ, कर रखा है, है ना, अपना नाम लिख सकते हैं, समस्या की पृष्ठभूमि लिख सकते हैं दोस्तों आप अपना, ठीक है ना। ये सारे चीज़ें आप अपने Action Research File में मेंशन कर सकते हैं दोस्तों। देखिए आप इसके वीडियो को पॉज करके आप इसको लिख सकते हैं दोस्तों। आपका फाइल स्टिक फाइल होनी चाहिए, उसी में आप Action Research File बना सकते हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। पेज नंबर फोर में आप मेंशन करेंगे क्रियात्मक परिकल्पना। क्रियात्मक परिकल्पना से रिलेटेड आप चीज़ें यहाँ पर लिख सकते हैं, है ना। उसके बाद आप दोस्तों कार्यविधि, कार्यविधि क्या होगी उसको आप मेंशन कर सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं।
आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको लिखने में आसानी होगी, आप ताकि अच्छे से Action Research File बना सकें, ठीक है ना। अब पांचवें पेज की तरफ चलते हैं दोस्तों। पांचवें पेज में आप लिखेंगे मात्राओं की एक कॉलम पहले बना लेंगे, कॉलम और रो आप दे देंगे, चार कॉलम बना लेंगे। इसमें जो की मात्राओं को नियमित मौखिक और लिखित अभ्यास, मौखिक अभ्यास, श्रुति लेख एक कॉलम में, दूसरा कॉलम में मात्राओं से संबंधित शब्द एवं लिखित, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। क्या क्या कितने दिनों में ये सारी चीज़ें आपने रिसर्च किया। शिक्षक के द्वारा सूक्ष्मता से निरीक्षण कार्य करना एवं त्रुटियों के इंगित करना, इस तरीके से आप मेंशन कर सकते हैं दोस्तों। ये आपको जो दिख रहा है, मैं आपको ये जो स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, इसको आप वीडियो को पॉज करके आप लिख सकते हैं सारा कुछ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों। पढ़ने में टाइम ज़्यादा लगेगा, इस वजह से हम आपका सारा स्क्रीन पर अवेलेबल करवा रहे हैं ताकि आप इसको स्क्रीन शॉट ले लें। दोस्तों फर्स्ट पेज आ, मैंने दिखाना भूल गया था। फर्स्ट पेज में आप क्रियाता सॉरी क्रियात्मक अनुसंधान यानी Action Research को हिंदी में क्रियात्मक अनुसंधान कहते हैं, इसको डिफिनीशन के रूप में आप लिख सकते हैं फ्रंट पेज पर, है ना। इसका मैं पीडीएफ आपको अवेलेबल करवा देंगे दोस्तों, ठीक है ना। आप इसे देख लीजिए, ठीक है। आप इस एक एक बार ये पूरा वीडियो आप देख लीजिएगा, क्योंकि फ्रंट स्लाइड आपका थोड़ा बीच में हो गया है, इस वजह से आ, आप पूरा वीडियो एक बार देख लीजिएगा, उसके बाद आप अपना बनाने के लिए रेडी रहिएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट पेज जो आपका होगा उद्देश्य कथन, है ना। उद्देश्य और कथन क्या है। कक्षा छः के छात्रों को उ, बड़ी उ, छोटी ई, बड़ा ई, री को मात्राओं का शुद्ध एवं स्पष्ट उच्चारण करना और लेखन कार्य में मात्राओं का उचित प्रयोग करना सिखाना उद्देश्य कथन है। इसी को आगे बढ़ाते हुए समस्या का कारण पर फोकस करेंगे, उसको आप लिखेंगे और उसी को आगे बढ़ाते हुए आप इस पॉइंट, सारे पॉइंट को आप मेंशन करेंगे अपने Action Research File में दोस्तों। नेक्स्ट पेज पर आते हैं दोस्तों। पेज नंबर सात में जो आपका नेक्स्ट पेज होगा सात, वो देखिए यहाँ पर आप, यहाँ पर भी चार कॉलम आप लेंगे। एक में कारण, साक्षियाँ, तत्व या अनुमान, शोधकर्ता का नियंत्रण, इन सारी चीज़ों को आप हर एक कॉलम में अलग-अलग मेंशन कर सकते हैं। छात्र उ, बड़ी उ, छोटी ई, बड़ी ई, री की मात्राओं को नहीं पहचानते, इसको कारण में लिखना है। साक्षिया में छात्रों को मात्राओं की पहचान कराई गई, तत्व, इस तरीके से आगे बढ़ना है और इस सारे पॉइंट को अपने Action Research File में डालना है।
इसके अलावा भी आप अपने क्रिएटिविटी को दिखा सकते हैं, आपको जो भी नॉलेज है। मैं आपको यहाँ पर एक आइडिया प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसके द्वारा आप बना सकते हैं कि Action Research File कैसे बनाते हैं B.Ed 2nd Year में। तो उसी का मैं एक एग्जाम्पल उदाहरण दे रहा हूँ दोस्तों। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं दोस्तों। पेज नंबर 8 पर आप देखेंगे कि उसी से रिलेटेड आगे इस पर क्या-क्या लिखनी है, आगे अपने लिखावट को जारी रखेंगे और इसको लिखते चलेंगे ताकि आपकी Action Research File कंप्लीट हो सके और आप अच्छे से परफॉर्म कर सके अपने कॉलेजेस में। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने है दोस्तों। ये आपका एक उदाहरण देकर मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए और चीज़ों को आप अच्छे से अपने नोटबुक में लिख सकें, फाइल में आप लिख सकें। चलिए नेक्स्ट वीडियो पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट में आप उपकरण लिख सकते हैं। उपकरण आपने क्या-क्या यूज किया है Action Research File बनाते समय, जैसे कि फ्लैश कार्ड, रंगीन पेंसिल, रंगीन चौक का प्रयोग किया है आपने, शब्द लिखे चार्ट पेपर का प्रयोग किया है, खेल विधि, श्यामपट्ट का प्रयोग किया है। इस प्रकार के आप एक्शन रिसर्च बना सकते हैं। आंकड़ों का विश्लेषण आप दिखा सकते हैं दोस्तों। शोध के पूर्व की स्थिति, जैसे कि आपने किस बच्चा, किस क्लास की, किस कक्षा के बच्चों को आपने ऑब्जर्व किया, उसको लिख सकते हैं इस तरह से कॉलम बनाकर दोस्तों। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो आपका पेज होगा दोस्तों, इस तरह से आप डायग्राम बना सकते हैं, है ना। देखिए इसको हम आपको जूम इन और जूम आउट करके आपको दिखा रहे हैं। इस तरह से आप एक सर्कल चार्ट बनाकर आप दिखा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। शोध के पश्चात की स्थिति आप लिख सकते हैं नीचे, है ना। इस तरह से आप देख लीजिए एकदम, ताकि आपको दिक्कत ना हो स्क्रीनशॉट लेने में। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों अब ट्वेल्थ पेज पर जो नेक्स्ट पेज आपका रहेगा उसमें आप ये सारे पॉइंट को आप मेंशन करेंगे, है ना। देख लीजिए, सुधार एक कार्य को आप मेंशन करेंगे, शोध के पश्चात की स्थिति, इस सारे पॉइंट में आप लिख सकते हैं। आप देख लीजिए कक्षा 6 में बच्चों की कुल संख्या आपके कक्षा में कितनी अपने अनुसार लिखेंगे। मात्रा का गलत उच्चारण और गलत प्रयोग करने वाले छात्र की संख्या लिखेंगे आप अपने अनुसार। मात्रा के सही उच्चारण और सही प्रयोग करने वाले छात्र की संख्या, छात्र हैं या छात्रा हैं देख लेंगे आप, दोनों हैं तो दोनों का लिखेंगे, है ना। इस तरीके से आप नेक्स्ट पेज पर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट पेज ये रहा आपके सामने 13, मात्रा का गलत उच्चारण और गलत प्रयोग 10 वाले छात्र, मात्रा के सही उच्चारण सही प्रयोग करने वाले छात्र के नंबर ये 60-10 लिखा हुआ है। निष्कर्ष है दोस्तों यहाँ पर शोध के पूर्व और पश्चात की स्थिति की तुलना करने की स्पष्ट है कि छात्रों को ई बड़ी छोटा ओ बड़ा ओ री ए की मात्राओं के सही उच्चारण करने और सही लिखित प्रयोग करने के स्तर में वृद्धि हुई। क्रियात्मक शोध के द्वारा समस्या का निराकरण काफ़ी सीमा तक सफल हुआ। इस तरीके से आप लिख सकते हैं दोस्तों, और आप अपना टीचर के द्वारा साइन करवा सकते हैं, है ना। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं दोस्तों, लास्ट पेज रहेगा वो। दोस्तों आप सुझाव क्या देना चाहेंगे, अपने अनुसार आप सुझाव लिख सकते हैं। शिक्षक को प्रारंभ से ही ध्यान हो देना चाहिए कि छात्र गलत उच्चारण और गलत लिखित शब्दों का प्रयोग ना करें। छात्रों को शुद्ध बोलने और लिखने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए। समय समय पर मात्राओं का मौखिक अभ्यास और श्रुति लेख बोला जाना चाहिए। शिक्षक को धैर्यपूर्वक अपने द्वारा अपने हृदय की ओर अग्रसर रहना चाहिए। इस तरीके से आप अपने चीज़ों को एक्शन रिसर्च कंप्लीट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये रहा आपका एक्शन रिसर्च। नेक्स्ट आपका एक्टिविटी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए विदा दे। जय हिंद दोस्तों।